नमस्कार, मेरा नाम है शिवम और आप देखना शुरू कर चुके हैं Skm Yoga. हम लोग गीता अध्ययन को जारी रखे हुए हैं और पिछले लगभग दस दिनों से गीता के समस्त पाठों का अनुसरण करते हुए धीरे धीरे दस दस पाँच पाँच श्लोक जो भी हमारे योग शास्त्र से ताल्लुक रखता है, ऐसे श्लोकों का अध्ययन करते हुए उनके विषय में बात करते हुए हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। <clears throat> आज जो हमारा श्लोक का क्रम है वो दूसरे अध्याय के इकतीसवें श्लोक से शुरू होगा। पहले के समस्त वीडियो में मैंने पहले अध्याय से लेके पहले अध्याय में चालीस सैतालीस श्लोक जो है उनके विषय में और दूसरे अध्याय के तीस श्लोकों तक के बारे में चर्चा कर रखी है। यदि आपको वो वीडियोस भी देखनी है और उसमें योग की फाइंडिंग्स को देखना है तो आप हमारे चैनल के माध्यम से उसे फाइंड आउट कर सकते हैं। आज बात करेंगे हम लोग अर्जुन के क्षत्रिय धर्म के विषय में। भगवान जो है यानी भगवान श्री कृष्ण जो है वो अर्जुन को बता रहे हैं कि आखिर योग की विधाएँ क्या क्या हैं और किस प्रकार से आपको ये युद्ध करना चाहिए। आज के इस व्याख्यान में हम लोग अर्जुन के मूल तौर पे क्षत्रिय धर्म के ज्ञान को प्राप्त करेंगे। सिर्फ क्षत्रिय धर्म ही नहीं अपितु ये भी जानेंगे कि धर्म में और कर्म में क्या समानता है, क्योंकि जो इकतीसवां श्लोक है उसमें क्या कहते हैं भगवान, कहते हैं कि स्वधर्मापि चावेक्ष्यम न विकम्पति मर, विकम्पति तु मर्हसि धर्म्यादि युद्धाक्षयो अन्यंत्र क्षत्रिय से न विद्यते है। यानी कि सीधा सीधा मतलब ये है कि अपने धर्म का मतलब स्वधर्मापि जो अपने धर्म का जो अपने अपने धर्म को देखने के बाद भी जो विकंपित हो उठे है ना, यानी जो कर्तव्य पथ मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल क्षत्रिय का कर्म जो है वो है युद्ध करना, तो यदि आप विचलित नहीं होते हैं है ना, तो वो बताते हैं क्योंकि धर्म युद्ध से बढ़कर क्षत्रिय के लिए कोई दूसरा कल्याणकारी कर्म है नहीं। तो वो भगवान ये बताना चाह रहे हैं कि स्वधर्मापि चावेक्षम न विकम्पति मर्हसि, अपने स्वधर्म यानी क्षत्रिय धर्म को देख के आप कंपित मत होइए, आपका कार्य है धर्म करना। अब देखिए यहाँ पे शब्द हो सकता था कर्म भी, है ना, ये कहा जा सकता था कि आप अपने कर्म को देख के, लेकिन यहाँ धर्म क्यों है? जब आप अठारहवें अध्याय के तिरालीसवें श्लोक को देखेंगे तो वहां पे भी ऐसी ही बात कही है भगवान ने। भगवान ने कहा है कि क्षत्रियों के लिए क्षत्रिय कर्तव्य का अनुष्ठान जो है वही महत्वपूर्ण होता है, वही कार्य इंपॉर्टेंट है। तो अठारहवें अध्याय में दूसरे अध्याय में कुछ बातें जो है सिमिलर है ऑलमोस्ट। अभी एक श्लोक यहाँ पे है, फिर कुछ और भी श्लोक हैं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ कहाँ पे अठारहवां अध्याय जो है वो तीसरे अध्याय में बहुत अनुशंसित है, बहुत हद तक करीब से देखा जाता है। अब योग शास्त्र के छात्रों के लिए कर्म और धर्म की बात आती है। जब कर्म योग की हम बात करते हैं तो आखिर कर्म में क्या-क्या ऐसी बातें हैं जो हमें जानना होता है, वो भी एक बड़ा विषय है। और कर्म से धर्म का निर्वहन होता है कि धर्म से कर्म का निर्वहन होता है, इसके पीछे बहुत सारी कहानियां हमेशा से देखी गई हैं। एक कहानी है बड़े काफी फेमस है कि एक राजा हुआ करते थे, उनके राज्य में हिंसा बिल्कुल मना थी। तो एक बार एक कबूतर जो है, परीक्षित थे शायद, तो उनके उनके राज्य में एक कबूतर उड़ता हुआ आया और आके उनके हाथ पे बैठ गया। और जब उनके हाथ पे बैठ गया तो पीछे से एक बाज भी उड़ता हुआ आया और बाज ने बोला कि ये मेरा शिकार है, आप मुझे दे दीजिए। तो उन्होंने बोला कि नहीं, ये मेरी शरण में आया है, मैं इसे आपको नहीं दे सकता। यदि मैं नहीं दे सकता तो बाज बोला कि फिर तो मैं भूखा मर जाऊँगा, पाप तो आपको दोनों कंडीशन में लगेगा, यदि आप मुझे इसे दे देंगे तो भी पाप लगेगा और यदि नहीं देंगे तो भी पाप लगना तय है। बोले बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है, मैं आपके लिए मांस जो आपका आहार है उसकी मैं व्यवस्था जरूर करूँगा। और फिर राजा ने क्या किया, अपने शरीर से एक हिस्सा काट के और उस ईगल यानी उस बाज के समक्ष रख दिया। जब ये समस्त प्रक्रिया हुई तो उस वो दोनों जो लोग थे वो देवता लोग थे, इंद्र थे और उनके सहयोगी थे, जिन्होंने फिर वापस अपने परिपूर्ण रूप में आके उनको बताया कि हम आपके सिर्फ धर्म का परीक्षण कर रहे थे। धर्म और कर्म की हमेशा से परीक्षा लेती जाती रही है। कई बार ऐसा होता है जब भी अगर आप योग क्षेत्र में हैं और आप अपने जीवन में कभी किसी भी निर्णय को लेके फंसते हैं तो दो बातें याद रखिए। पहला कि आपका धर्म क्या कहता है। मान लीजिए कि आप अध्यापक हैं, अध्यापक के तौर पे आपका धर्म क्या है, शिक्षण देना। मान लीजिए कि आप जो है योगा ट्रेनर हैं तो भी आप अध्यापक ही हैं, उस समय आपका आपका धर्म क्या है, शिक्षण देना। और आपका कर्म क्या है, कर्म ये है कि आप जो है प्रतिदिन उस कक्षा को लेने जाते हैं, प्रतिदिन उस कक्षा के लिए इन्वॉल्व हैं। अगर आप बतौर कभी आपका कर्म सामने आ जाए, कभी आपका धर्म सामने आ जाए, धर्म संकट की जब बात आ जाए तो हमेशा कर्म और धर्म एक साथ में देखा जाता है, है ना। कर्म और धर्म में हमेशा धर्म की प्रधानता होती है। यही बात बता रहे हैं कि क्षत्रिय का जो धर्म होता है वो है युद्ध करना। और अभी आगे के श्लोक में आप देखेंगे उसमें भगवान बताते हैं कि क्षत्रियों के लिए तो ऐसा बड़ा जबरदस्त योग बनता है कि अगर खुद से ही युद्ध मिल जाए तो, है ना, युद्ध बना के युद्ध ना करना पड़े, खुद से युद्ध मिल जाए तो इससे बेहतरीन तो कोई बात ही नहीं है। ये बात हर उस सैनिक के लिए भी है, आध्यात्मिक क्षेत्र के तमाम उन वेत्ताओं के लिए भी है। मान लीजिए कि यदि कोई प्रकांड पंडित है तो उसका कार्य क्या है, उसका कार्य है ऊर्जा प्राप्त करना और ईश्वरीय संवेदनाओं को समझना, ईश्वर के साथ में ताल्लुकात बनाए रखना। लेकिन अगर वो अपने धर्म से विमुख हो जाता है और कर्तव्य पथ की तरफ आगे बढ़ निकलता है, तो अब मान लीजिए कर्तव्य है किसी का, अब इसमें एक और कहानी आएगी। कर्तव्य क्या है, पंडित का कर्तव्य है झूठ ना बोलना। एक पंडित जी थे, रास्ते में खड़े थे, एक गाय आई दौड़ती हुई और वो लेफ्ट साइड में दौड़ के भाग गई। पीछे से एक शिकारी आया, उसने बोला कि पंडित जी गाय किधर गई। अब पंडित जी कंफ्यूज कि अगर मैं झूठ बोल दूँगा तो मैं पंडित का मतलब मेरा धर्म निर्वहित नहीं होगा, और कर्म ये कहता है कि मैं गाय को बचा लूँ, है ना। तो अब पंडित जी अपने कर्म में और धर्म में दोनों में फंसे हुए थे। उन्होंने झूठ बोला, उन्होंने बोला कि गाय जो है वो दाहिने हिस्से में गई है, आप इधर चले जाइए। इससे क्या हुआ, इससे ये हुआ कि जब वो धर्म संकट में पड़े उस समय उन्होंने देखा कि नहीं, ऐसा है कि मेरे लिए मेरा धर्म जो है वो किसी के लिए घातक बन सकता था। ऐसी स्थिति में कर्म भी जीतता है। तो कर्म और धर्म ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल चलते हैं। आपको भी हमेशा अपनी बुद्धि का प्रयोग करके ये देखना चाहिए कि किसकी महानता उस समय के लिए, उस काल, समय, परिवेश के लिए आवश्यक है। जब उस आवश्यकता को आप देखेंगे, समझेंगे, जानेंगे तो आप कर्म और धर्म में डिफरेंशिएट कर पाएँगे। और ये डिफरेंशिएशन जो होता है ये हमेशा सर्वकालिक होता है। सर्वकालिक का मतलब ये कि एक बार अगर आपने ले लिया निर्णय तो फिर वो लंबे समय अंतराल तक उसका फल देखने को मिलता रहेगा। यही बात भगवान बता रहे हैं। भगवान बोलते हैं कि देखो ऐसा तुम्हारे लिए तो ये एक तरीके से बहुत उचित कंडीशन है ना, स्वधर्मापि, अपने धर्म को देखो, तुम्हारा तो धर्म है युद्ध करना, और अपने धर्म युद्ध के, अपने युद्ध के धर्म को देखते हुए आप ये युद्ध आप प्रोसीड कीजिए। धर्म आदि युद्धाक्षय अन्यत्र क्षत्रिय से न विद्यते, बिना धर्म के जो है धर्म युद्ध से बढ़कर क्षत्रिय के लिए कोई दूसरा कल्याणकारी कर्म ही नहीं है। धर्म और कर्म है ना, धर्म के लिए युद्ध हो रहा है, कौन करेगा? कर्म। अब कर्म क्या है? कर्ता ने कर्म को, है ना, कर्म को यानी कि जिसके द्वारा जिसको जिसको आप करने जा रहे हैं वो क्या है? वो आपका कर्म है। युद्ध करेंगे तो वो कर्म है, और किसके लिए कर रहे हैं तो वो धर्म है। कई बार ऐसा होता है कि जो कर रहे हैं वो कर्म ही, कर्म ही धर्म बन जाता है। बड़ा कंफ्यूजन है इसमें, इस विषय को लेके कि किसको हमेशा प्रायोरिटी जाए दी जाए, धर्म को कि कर्म को। आप, आपका कर्म है दुकान पे जाना है और दुकान खोलनी है, रात के समय मान लीजिए आप जो है डॉक्टर हैं और आपको हॉस्पिटल खोलना है, अनायास ही रात को कोई ऐसा केस आ गया है, ट्रॉमेटिक केस आ गया है कि आपको वो हॉस्पिटल खोलना है और आप उस समय पूजा कर रहे हैं। मान लीजिए कि आप भोर में तीन चार बजे पाँच बजे पूजा कर रहे हैं और अनायास ही हॉस्पिटल आ गया। अब बीच में मंत्र, कीलक मंत्र पढ़ रहे हैं, बीज मंत्र पढ़ रहे हैं, तो बीच में छोड़ भी नहीं सकते, ये धर्म के खिलाफ है। और कर्म उस समय सामने है कि आपको उस व्यक्ति का इलाज करना है, तो निसंदेह आपको वो बीजक मंत्र छोड़ देना चाहिए। जब आप वो बीजक मंत्र छोड़ेंगे तो ऐसा नहीं है कि उसका एडवर्स इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा, देखने को मिलेगा, लेकिन जब कर्म जो आएगा वो आपके समक्ष आप, आपको सेफ गार्ड बन के आपके समक्ष कर्म खड़ा हो जाएगा। एग्जाम्पल मैं और बताता हूँ एक, आप मार्कंडे ऋषि को देखिए। मार्कंडे ऋषि की जब आयु पूर्ण हो चुकी थी, बारह तेरह साल उनकी आयु थी, जब पूर्ण हो चुकी थी तो वो महादेव के मंदिर में जाके और चुपचाप से बैठ के मंत्र जपने लगे, क्योंकि उन्होंने सिर्फ जीवन में एक ही कार्य किया था, महादेव को ही याद किया था। जीवन भर उन्होंने अपने धर्म का निर्वहन किया और धर्म के दौरान उस महादेव के पास बैठे रहे। काल जब आए तो काल अपने पाश को फेंका और ये महादेव की मूर्ति को पकड़ के बैठे हुए थे। मजाल की काल का पाश जो है वो इनको खींच के लेके जा सकता था। क्यों? क्योंकि इन्होंने अपने कर्म को ही अपना धर्म बना लिया और अपने धर्म को ही अपना कर्म बना लिया। जब ये दोनों बातें एक साथ हो जाती हैं तो ईश्वर को आना पड़ता है और काल के नियमों में भी परिवर्तन संभावित है। इसलिए कर्म और धर्म में आपको हमेशा परिवीक्षा करनी होगी। ये एक बहुत यूनिक क्या कहते हैं श्लोक है दूसरे अध्याय का इकतीसवां श्लोक। बत्तीसवें श्लोक में भी इसी बात को कंटिन्यू करते हैं, बोलते हैं यादृच्छा चो चोपपन्नम स्वर्ग द्वारम अपावृतम सुखिनः क्षत्रिया पार्थ लभन्ते युद्ध में दृश्यम। यानी हे हे पार्थ, ये तो अपने आप से जो ये युद्ध का दरवाज़ा जो खुल गया है, ये तो बड़े भाग्यशाली होते हैं लोग जिनको सौभाग्यशाली लोग होते हैं जिनको ऐसा मौका मिल मिल पाता है। सुखिनः क्षत्रिय पार्थ लभंते युद्ध मिदृशम, यानी स्वयं से जो युद्ध ओपन हो रहा है, ये तो बहुत बढ़िया है। स्वर्ग द्वारम द्वारम पावृतम, यानी स्वर्ग का द्वार खुला हुआ मानो इसे अपने लिए, आप युद्ध के लिए आगे बढ़ो। मैंने बताया ना, स्वर्ग का द्वार क्यों क्यों खुला हुआ मानो? क्योंकि आपको आपका धर्म ही आपका कर्म बनने वाला है और आपके कर्म के माध्यम से धर्म की रक्षा होने वाली है। तो कर्म और धर्म हमेशा हमेशा ये संयोग नहीं बनता है। जैसे ऐसा होता है ना कि कभी कभी पूर्णिमा के दिन जो है आ, कोई ऐसा ऐसा तारा है जो उधर से गुजर रहा है चंद्रमा के पास से, हाँ, या पूर्णिमा के दिन मान लीजिए ग्रहण लगने की कोई संभावना बनती है। ऐसा होता है ना कि दस साल में, बारह साल में, पचास साल में ऐसा संयोग बना है। ऐसे संयोग बहुत यदा कदा बनते हैं कि कर्म और धर्म दोनों एक साथ समक्ष आपके सामने खड़ा हो और आप उसमें किसकी प्रायोरिटी करते हैं। बुद्धिमत्ता ये है, योग के छात्र होने के नाते आपको ये समझना चाहिए कि आप जब कर्म और धर्म दोनों को एक साथ में मिला देते हैं तो वो आपके जीवन का सबसे अभूतपूर्व समय होता है। उदाहरणार्थ एक और मैं आपको उदाहरण देता हूँ आपके जीवन से संबंधित। मान लीजिए कि आप जो है वो विवाहित महिला हैं और आप अपने घर में घर के विभिन्न कार्यों का संपादन कर रही हैं, ये आपका क्या है, कर्म है। तभी अनायास ही आपको पता चलता है कि कोई ऐसा केस है जिसको, जिसके लिए आपको कक्षा लेने जाना ही चाहिए और वो कक्षा आपके आपके लेवल की है, यानी आप उसको टैकल कर सकते हैं, उस केस को डील कर सकते हैं। जब आप ये कॉन्फिडेंस लेके आते हैं कि नहीं मैं कर सकता हूँ, तो आपका धर्म भी सामने है। अब कर्म की अपेक्षा धर्म की, धर्म की अपेक्षा कर्म। यदि आपने मान लीजिए अपने परिवार के अपने अपने पति को भोजन बना के नहीं दिया, अपने सास ससुर की सेवा नहीं की, अपने बच्चे को खाना नहीं दिया जो स्कूल जाने वाला है, और आप इन सबका त्याग करके उस धर्म की रक्षा के लिए आगे निकल जाते हैं, उस समय जो धर्म बन रहा है और जो कर्म का त्याग कर रहे हैं, ये दोनों अपने आप में वाइस वर्षा हो जाएगा। फिर भी यदि आपने धर्म को प्रायोरिटी अगर दी है तो वो ज्यादा उचित होगा। लेकिन अगर मान लीजिए कि आपका धर्म ही आपका कर्म बन जाता है, मान लीजिए आप खाना बनाने वाले व्यक्ति ही हैं और आपने अपने घर का त्याग करके खाना बनाया उस व्यक्ति के लिए जो जो बिना आपके संभावित नहीं है कि खा सके, या आपके परिवार में ही अगर आपने ये कार्य किया तो आप इधर से आपका कर्म आपका धर्म बन जाता है। मतलब अगर आप सिर्फ भोजन बनाने वाले व्यक्ति हैं तो आप अपने परिवार के लिए बनाते हैं तो वो आपका ही धर्म है और आपका कर्म भी है। लेकिन यदि आप योग सिखाते हैं और कहीं जाते हैं और खाना बनाना छोड़ के जा रहे हैं योग सिखाने के लिए, तो आपका धर्म है और उसको प्रायोरिटी मिलनी चाहिए, क्योंकि वो आपके ही लेवल का केस है, हर कोई व्यक्ति उसे डील नहीं कर सकता और अगला व्यक्ति आपके पास शरणागत है और शरणागत जो होता है वो सबसे प्रायोरिटी बेस में उसकी लिस्ट ऑटोमेटिकली सबसे अपग्रेड कर जाती है। तो यही बात बता रहे हैं कि देखो तुम्हारे लिए तो ये स्वर्ग के द्वार जैसा है भाई, देखो तुम्हें युद्ध करना चाहिए, तुम्हारे लिए कर्म भी है और तुम्हारा धर्म भी है, तो फाइट है ना। ये क्षत्रिय धर्मों की बात हो रही है इस समय।
ठीक है, ऐसे ही जो है तैतीसवें श्लोक में क्या बोलते हैं, अथ चैत्वमेवं धर्मं संग्रामं न करिष्यसि ततः स्वधर्म कीर्ति च हित्वा पा पाप मवाप्यसि, है ना। मतलब भगवान बोलते हैं कि अगर आप ये युद्ध नहीं करेंगे, अथ चैत्वमेवं धर्मं संग्रामं न करिष्यसि, अगर ये युद्ध नहीं करेंगे तो अपने धर्म का और कीर्ति का त्याग करके ततः स्वधर्म कीर्ति च हित्वा, यानी अपने धर्म का और अपने कीर्ति का, यानी जो यश आपने प्राप्त किया उन, उन दोनों का हनन करके आप पाप को प्राप्त होंगे। ठीक है ना। ये बात याद रखिए कि धर्म की रक्षा यदि आप नहीं करेंगे तो आपने क्या किया, धर्म की रक्षा नहीं की तो आपने सबसे पहले धर्म का त्याग कर दिया, और जब आपने धर्म का त्याग कर दिया तो आपने क्या किया, आपने अपनी कीर्ति त्याग दी। और मनुष्य के लिए लांछन, कीर्ति, अपयश, इससे बड़ा कोई दुर्गुण नहीं होता है, है ना। और एक बार अपकीर्ति प्राप्त हो जाती है तो आप पापी घोषित होते हैं स्व घोषणा के द्वारा, यानी खुद के ही व्यवहार के आधार पे आप अपने आप को पापी मानिए और फिर आपको स्वर्ग तो मिलना छोड़िए, नरक की भी बात जो है आप आपके लिए कठिन हो जाएगी। इसी बात को देखिए, एक मैं आपको उदाहरण बताता हूँ, दूसरे अध्याय के तैंतीसवें श्लोक को अठारहवें अध्याय के साठवें श्लोक से आप कंपेयर कीजिएगा कभी अगर आपको मौका मिले तो। अठारहवां अध्याय का साठवां श्लोक जो है वो बिल्कुल भगवान बोलते हैं कि तू, तुझे करना पड़ेगा, क्योंकि वहां पे भगवान ने अधिकार दिखाया। तो बोलते हैं कि तू युद्ध करेगा ही, है ना। ऐसा नहीं है कि तू आज जो है बोल दे कि नहीं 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 आज आज जो है मैं ऐसे हूँ और कल मैं युद्ध नहीं करूंगा, नहीं, कल आपको आप युद्ध करेंगे और इसके इसके विषय में मेरी गारंटी है। भगवान ऐसा अधिकार यदा कदा दिखाते हैं और इन अधिकारों का हमेशा प्रयोग जो है वो नहीं होता है। लेकिन जिसपे बहुत एक होता है ना कि जब आपने बहुत व्यवहार को करीब से देखा है, जब आपने बहुत नजदीक से जाना है, तो आप क्या करते हैं, ऐसे व्यवहार को बताते हैं और बोलते हैं कि नहीं आप युद्ध कीजिए और आप आपको युद्ध करना ही पड़ेगा। बोलते हैं भगवान स्वभावजेन कौन्तेय निबद्ध स्वेन कर्माणाम कर्तु नक्षसी, है ना, तुझे करना ही होगा, तेरी इच्छा के अनुरूप हो रहा है। यन्मो हाथ करिष्य करिष्यम स्वपि ततः, भगवान बोलते हैं कि ये ये जो युद्ध है ना ये आप करेंगे और ये युद्ध आपको करना ही करेगा ही, मतलब हे अर्जुन ये युद्ध तो तुम्हें करना ही करना है। तो यहाँ पे भी यही बात बता रहे हैं कि अगर आप ये धर्म युद्ध नहीं करेंगे तो आप अपने स्वधर्म और अपनी कीर्ति दोनों का नाश कर लेंगे। क्या बोलते हैं अगले श्लोक में भी कुछ इसी बातों को कंटिन्यू करते हुए भगवान बोलते हैं कि अकीर्ति चापि भूतानि कथि कथि यशन्ति ते व्यामम संभिवतस्य चकीर्ति कर्माणाम दतिरिच्यते। यानी भगवान बोलते हैं कि सब जितने भी प्राणी हैं, है ना, वो हमेशा रहने वाली अपकीर्ति कथन, मतलब जो निंदा होती है वो करेंगे, आप आपके अपयश का गुणगान करेंगे, और वह अपकीर्ति जो है सम्मानित मनुष्य के लिए मृत्यु से बढ़कर भी होती है। याद कीजिए अर्जुन ने पहले अध्याय में बोला था कि मैं तो मृत्यु का वर्ण करना जो है वो वो स्वीकार करूंगा, मेरे लिए तो मृत्यु ज्यादा हितकर है, मैं अपने लोगों को मारूं इससे बढ़िया कि मैं मृत्यु को प्राप्त करूं। तो मृत्यु से भी बड़ा क्या हुआ, मृत्यु से भी बड़ी हुई अपकीर्ति, अपयश। तो वही भगवान उस उस प्रश्न का मतलब वो उन बातों का उत्तर दे रहे हैं जो जो अर्जुन ने बोला था प्रथम अध्याय में बोला क्या कि मेरे को अपने जनों का हित मैं करूं, वो उन्हें मारूं, इससे बेटर है कि मैं भिक्षाटन करूं, मैं भीख मांग लूं, मैं वो मृत्यु के समान है। तो भगवान यहाँ पे बोलते हैं कि ये तो चाकीर्तिर मर, चाकीर्ति मरणा दतिरिच्यते, यानी मरने से भी ज्यादा जो घातक है, जो बेकार है, वो है अपकीर्ति, है ना। और ये अपकीर्ति आपके लिए बेकार है, क्योंकि आजीवन और जीवन के बाद भी लोग इस अपकीर्ति के विषय में बात करते रहेंगे, है ना। फिर पैंतीसवें श्लोक में क्या बोलते हैं, भयद्राणादुपरंतम मस्यन्ते त्वाम महारथाम येषां च त्वं बहुमतो भूत्वा यास्यसि लाघवम। मतलब क्या बोलते हैं कि जो महारथी लोग हैं, है ना, महारथा, त्वम महारथा, जो महारथी लोग भी हैं वो आपको पता क्या मानेंगे, आपको बोलेंगे कि आप जो है युद्ध से डर के भागे हुए व्यक्ति हैं, और आप मतलब उन महारथियों के नजर से तो गिरेंगे, वो गिरेंगे ही, आप उनके नजर में जो बहुत मान्य आप, आपकी जो मान्यता बढ़ी थी वो भी लघुता को प्राप्त हो जाएगी। भय, भय द्राणादुपरतम, है ना, मतलब भय के कारण से आप भाग गए, महारथियों के नजर में ये होगा। येषाम चत्वम बहुमतो भूत्वा यस्यासि लाघवम, जो आपकी, आपकी इतनी बड़ी छवि बनी है ना, क्योंकि अर्जुन की छवि जो है, देखिए अर्जुन की छवि के विषय में बहुत सारी बातें हैं। अर्जुन ने अपनी छवि बनाई है, क्यों बनाई है? क्योंकि नागों का जब युद्ध हो रहा था, जब ये महाभारत शुरू होता है, इसके पहले नागों से युद्ध किया था अर्जुन ने, और नागों से युद्ध करने की क्षमता मनुष्यों में थी नहीं। नागों से किससे? ये जो नाग क्षेत्र था, ये जो दिल्ली है आज की, उस समय इंद्रप्रस्थ जो है वो खांडवप्रस्थ के नाम से था, तो खांडवप्रस्थ उसका नाम था। बड़ा उसर बंजर जगह थी, तो वहां पे पांडवों ने अपने अपने राज्य को प्राप्त किया था। बोला था अपने चचा से, धृतराष्ट्र से, कि आप मुझे खांडवप्रस्थ दे दीजिए। खांडवप्रस्थ जो है वहां पे नाग रहा करते थे, तो नाग जो थे उसमें नागों का जो राजा था तक्षक, तो तक्षक ने बोला कि मुझे मेरे क्षेत्र में कोई आएगा नहीं और मैं इस क्षेत्र में रहूंगा, ये इंद्रदेव मुझे आशीर्वाद दीजिए। तो इंद्रदेव ने उसे आशीर्वाद दिया था और बोला था कि इसको मैं बंजर बना दूंगा, यहाँ बारिश ही नहीं होगी, और बारिश नहीं होगी तो तुम यहाँ पे रह सकते हो, मनुष्य आएंगे ही नहीं। तो ऐसा हुआ कि अर्जुन लोगों ने मान लिया खांडवप्रस्थ। जब वो उस मायावी वन में जाने लगे तो नागों से युद्ध करना पड़ा था इनको, अर्जुन को। वो इतना इनके लिए यश का कारक बना था कि नागों से युद्ध किया है अर्जुन ने। फिर उसके बाद <clears throat> इंद्रदेव से, उनके पिता हैं इंद्रदेव, लेकिन बावजूद उसके इंद्रदेव से भी युद्ध किया, इंद्रदेव के साथ भी जो है एक, एक समझौता किया, और वहीं पे इन्होंने बहुत सारी चीजें, जो रथ वगैरह अग्निदेव के द्वारा रथ मिला इनको, कुछ घोड़े मिले, तो ये एक बड़े यश का कारक बना था। तो जब ये यश मिला है तो भगवान वही बात यहाँ पे कह रहे हैं कि तुम महारथियों के नजर में जो है, महारथी का मतलब देखिए ऐसा होता है, महारथी शब्द जो है वो बेसिकली एब्रीवेशन है, एक लाइनअप चलती है। एक होते हैं योद्धा, फिर महायोद्धा, फिर रथी, फिर महारथी, है ना, जो एक रथ पे होता है, फिर जो महारथी यानी कई कई सेनाओं को, कई अक्षुणी सेनाओं को जो हरा दे अकेले, उसे महारथी बोला जाता है। तो वही बोलते हैं कि तुम महारथियों के नजर में, महारथी कौन कौन है, भीष्म है, द्रोणाचार्य है, इधर भी दो चार लोग हैं, तो इन लोगों की नजर में आप गिर जाएंगे। ऐसी ऐसी परिस्थिति मत लाइए कि आप जो है अपने अपयश को प्राप्त करें। क्यों? क्योंकि अपयश जो है वो मृत्यु से बढ़कर है। और योग के आजकल के विद्यार्थी जो है वो इस इसी बात का ध्यान नहीं रखते हैं। वो क्षणिक लाभ के लिए, यानी कि क्षणिक छोटे छोटे लाभों को ध्यान में रखते हुए अपने यश को हमेशा अपयश में परिवर्तित कर लेते हैं। और अपयश से बढ़कर इस समय कुछ भी नहीं है, उस समय भी कुछ भी नहीं था और आज के समय में भी कुछ भी नहीं है। लेकिन लोग क्या कहते हैं, लोग ये सोचते हैं कि अरे नहीं कोई बात नहीं है, अपयश तो ऐसा है कि लोग कुछ तो कहेंगे ही, हर व्यक्ति आपसे खुश थोड़ी हो सकता है। लेकिन एक बात याद रखिए, आपके अंदर यदि वास्तविक गुण है तो आपका विरोधी भी एक ना एक बिंदु पे आपका सम्मान जरूर करेगा, ये हमेशा याद रखिए। इसलिए अपयश को लेके कभी भी इतने नकारात्मक बनने की व्यवस्था में मत जाइए। फिर बात आती है छत्तीसवें श्लोक में, इसमें क्या बोलते हैं भगवान, बोलते हैं अवाच्यावादाश्च वादांश्च बहुन वदिष्यन्ति तवाहिताः निंदस्त्व सामर्थ्यम ततो दुखतरम नु किम। मतलब भगवान बोलते हैं कि जो शत्रु लोग हैं जो आपके सामर्थ्य की निंदा करते हुए और बहुत सारे न कहने वाले वचन भी कहेंगे, है ना, जो वचन नहीं कहना, अवाच्य वदांश, जो वचन नहीं बोला जाना चाहिए, बहुन वदिष्यन्ति तवाहिताः, उसके बाद बहुत सारे वचन बोलेंगे आपके खिलाफ, है ना। और ये यदि ऐसा होता है, निदंतस्त्व सामर्थ्यम ततो दुखतरम नु किम, इससे बड़े दुख की क्या बात हो सकती है कि आपके खिलाफ में वो शब्द भी बोले जाएंगे। क्योंकि देखिए, जब एक योद्धा किसी कार्य को पहले किया हुआ होता है और बाद में दूसरी बार में वो उस कार्य को करने से मना कर देता है या नहीं करता है, तो पता है लोग क्या बोलते हैं, लोग बोलते हैं कि पहली बार में किया तो तुक्का था, तो तुक्का के चक्कर में मतलब वही बात भगवान थोड़े संस्कृत निष्ठ शब्दों का प्रयोग करके बोल रहे हैं कि आप ऐसे तुक्कों के विषय में मत जाइए। आप अगर आप ये अगर आपने ये कार्य नहीं किया है ना, तो इससे बड़ा दुख क्या हो सकता है, क्योंकि ये अपकीर्ति करेगा और अपकीर्ति मृत्यु से बड़े है, है ना। आगे जो चार श्लोक में न उससे भगवान ने क्या किया, युद्ध की हानि बताकर अपने अपने बात को रखा है। अब आगे के दो श्लोक में भगवान युद्ध करने के लाभ को बताएंगे। क्या बोलते हैं भगवान सैंतीसवें श्लोक में बोलते हैं, हतो वा प्राप्यसि स्वर्गम जित्वा वा भोक्ष्यमसि महीम तस्मात् तिष्ठम कौन्तेय युद्धाय कृत निश्चय। ये बड़ा जबरदस्त टॉपिक है, मोटिवेशनल स्पीकर्स इसको यूज कर सकते हैं या करते होंगे भी। क्या बोलते हैं कि हतवा प्रास्यासी स्वर्गम जित्वा या भुक्ष्यसे महिम। भगवान बोलते हैं कि अगर युद्ध में मारा गया ना तो, तो तुझे स्वर्ग की प्राप्ति होगी, और युद्ध में तू जीत जाएगा तो पृथ्वी का जो राज्य है वो तुम्हें मिलेगा ही मिलेगा। और हे कुंती नंदन, आप युद्ध के लिए निश्चित तौर पे खड़े हो जाइए। मोटिवेशन एक होता है ना कि भगवान श्री कृष्ण से बड़ा कोई मोटिवेशनल स्पीकर नहीं था, वो इस श्लोक में है। मतलब ये है कि स्वर्ग के विषय में बता रहे हैं कि आप जो है दोनों कंडीशन में ही विजेता होंगे। यदि आप मान लीजिए कि आपकी मृत्यु हो जाती है तो आप स्वर्ग भोगेंगे क्योंकि आपने कर्म और धर्म का रक्षण किया है, और यदि आप जीत गए तो, तो ये पृथ्वी आपकी है, क्योंकि आगे फिर आपसे युद्ध करने के लिए कोई बचेगा नहीं। तो ये दोनों कंडीशन, यानी कि हाँ में भी आप ही की जीत है और ना में तो आपकी जीत है ही है। तो ये श्लोक जो है दूसरे अध्याय का सैंतीसवां श्लोक एक मोटिवेशनल स्पी-, एक मोटिवेशनल स्पीच है भगवान श्री कृष्ण के द्वारा अर्जुन के लिए। एक बात हमेशा याद रखिए, जीवन में कभी भी किसी कार्य को लेके, खासकर योग क्षेत्र में लेके, कभी भी क्वेश्चन मार्क नहीं लगाना चाहिए। यदि आपको ऐसा लगता है कि ये कार्य करेंगे तो आप हमेशा उसके दोनों एस्पेक्ट में अपनी पॉजिटिविटी ढूंढ लीजिए। प्रकाश के सोर्स को ढूँढने के लिए एक और प्रकाश का सोर्स मत लेके आइए। ऑलरेडी आपके अंदर जो प्रकाश है वो स्वयं प्रकाशमान है। अपने प्रकाश के द्वारा अपने अंतरंग की ऊर्जा को पहचानिए और अपनी अंतरंग की ऊर्जा के द्वारा अपने जीवन के सारगर्भित लक्ष्यों का चयन कीजिए और उन चयन पे बिना किसी if and but के लग जाइए। करने से पहले ये बात याद रखिए, करने से पहले आप हजार बार सोचिए, करने के बाद यदि आपने एक बार भी सोचा तो क्या सोचा, है ना। तो करने के बाद कुछ भी नहीं सोचना, जो कर दिया वो तो कर ही दिया, लेकिन अब आगे जो करना है उसके विषय में पूरी कल्पना के साथ में और पूरी प्लानिंग के साथ में आगे बढ़ना है। लेकिन कभी ये मत सोचिए कि निगेटिविटी है। अगर अर्जुन के हिसाब से आप निगेटिविटी को देखेंगे तो आप ये कह सकते हैं कि मैं तो, मेरी मृत्यु सुनिश्चित है, इसलिए मैं मरूँगा तो पता नहीं मुझे नरक प्राप्त होगा क्या होगा, इससे बढ़िया मैं यहीं पे भोग, यहीं पे भोग लेता हूँ, भीख मांग के रह, रह लूंगा, लेकिन मैं नहीं मारूंगा। ऐसा नहीं है। अपने धर्मों का, अपने कर्मों का निर्वहन करते हुए आप यदि मृत्यु को भी प्राप्त होते हैं तो उसे भी सकुशलतापूर्वक अपने हृदय से आलिंगन दीजिए और आप फिर अपने कर्म पथ पे आगे बढ़ जाइए। कर्तव्य पथ पे आगे बढ़ना आगे गीता जी में सिखाया जाएगा, जो मैं आपको अभी बता रहा हूँ। अड़तीसवें श्लोक में फिर भगवान इसी लाभ के विषय में बोलते हैं, सुख दुख समय कृत्वा लाभा लाभ जया जयो ततो युद्धाय युज्यस्व नैव पाप, पाप मा वाप्याससी। भगवान बोलते हैं कि देखिए ऐसा है, ये जो युद्ध है ना, जय और पराजय, जय और जया है ना, जय पराजय, लाभ हानि, सुख दुख, इन सबको समान करके युद्ध में लग जाइए आप, क्योंकि इस प्रकार जो आप युद्ध करेंगे ना उससे आप पाप को प्राप्त नहीं होने वाले हैं। ये कैसे हो सकता है, जय और पराजय दोनों को समान कैसे किया जा सकता है, है ना। इनका परिणाम क्या होता है, इनमें इनमें लाभ हानि का परिणाम क्या होता है, लाभ हानि से उसका सुख दुख और जय पराजय, इन इन सब का, इन सब की बात, तीन ही शब्दों की बात क्यों की है, सुख और दुख, लाभ और हानि और जय और पराजय, तीन प्रकार के समानांतर शब्दों का प्रयोग करने के पीछे भगवान का एक ही उद्देश्य है, वो ये है कि आप इधर पॉजिटिविटी हो इधर निगेटिविटी हो। यही श्लोक जो है योग के छात्रों को हमेशा ध्यान देना चाहिए। दूसरे अध्याय का अड़तीसवां श्लोक ही फाउंडेशन बनता है योग की परिभाषा को स्थापित करने में। अभी आएगा, आप देखिए पहले के अध्याय में अर्जुन ने जो दलील दी है उस उस बात को देखिए कि युद्ध को करने में कल्याण नहीं देखता हूँ, पहले अध्याय के इकतीसवें श्लोक में। फिर बोलते हैं कि भगवान ने क्या बोला है दूसरे अध्याय के इकतीसवें श्लोक में कि क्षत्रिय धर्म के लिए युद्ध से बढ़कर दूसरा कोई युद्ध नहीं है। फिर अर्जुन बोलते हैं कि युद्ध करके हम सुखी कैसे होंगे, पहले अध्याय का सैंतीसवां श्लोक। भगवान बोलते हैं दूसरे अध्याय के बत्तीसवें श्लोक में जिन क्षत्रियों को ऐसा युद्ध मिल जाता है वो क्षत्रिय ही सुखी है। फिर अर्जुन बोलते हैं कि आ, क्या कहते हैं, युद्ध के परिणाम में नरक की प्राप्ति होगी, पहले अध्याय का चौवालीसवां श्लोक जो है। फिर भगवान बोलते हैं कि नहीं ऐसा नहीं है, आप युद्ध कीजिए, दूसरे अध्याय के बत्तीसवें से सैंतीसवें श्लोक तक आप युद्ध कीजिए, आपको स्वर्ग की प्राप्ति होगी, है ना। तो अर्जुन और भगवान का संवाद जो है वो यहाँ पे बहुत जबरदस्त तरीके से चल रहा है। अब यहाँ यही जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो श्लोक है ये फाउंडेशन है योग की परिभाषा को, यानी जय पराजय, इधर पॉजिटिविटी इधर नेगेटिविटी, लाभ हानि, है ना, जीवन मरण, जस अपजस, इन सारी कंडीशन में आपको क्या करना है, आप युद्ध में लगिए, यानी अपने कर्म में लगिए, ऐसे कर्मों में जहां पे आप डुअल अप्रोच को अप्लाई कर देते हैं, जहां पे आप कर्म और धर्म को अप्लाई कर दिया साथ में, जहां पे जय पराजय की कोई वो शंका नहीं है, जहां पे जीत और हार की कोई शंका नहीं है, ऐसे युद्धों में आपकी हमेशा विजय ही है। और विजय का मतलब यह है कि ऐसा विजय है जिसमें आपको ना ही प्रसन्नता होगी और ना ही दुख का अनुभव होगा, और यही कंडीशन यौगिक कंडीशन कही जाती है। तो अगर आपसे गीता में ये पूछा जाए कि कौन सा श्लोक जो है वो गीता के द्वारा योग शास्त्र की परिभाषा को परिभाषित करने हेतु फाउंडेशन का कार्य करता है, तो वो क्षत्रिय धर्म का निर्वहन करते हुए जय पराजय संबंधी बात को बताने के दौरान भगवान ने जो बात कही है दूसरे अध्याय का अड़तीसवां श्लोक। अब इसके बाद उनतीस उनतालीसवें से धीरे धीरे अब कर्म योग की तरफ आगे भगवान बढ़ निकलेंगे। यहां तक इन्होंने क्षत्रिय धर्म का ज्ञान दिया था। अब भगवान बोलते हैं ऐसा ते विहिता सांख्ये बुद्धिर्योगे त्विमा शृणु बुद्ध्या युक्ते हे अपार्थम कर्म बंधम प्रहस्यसि। आगे के श्लोकों को मैं फर्दर किसी अन्य वीडियो में बनाऊंगा, क्योंकि कर्म योग जो है वो बड़ा जबरदस्त है। नेहा विक्रम क्रमणाशस्तो प्रत्यावतो न विद्यते स्वल्पमपस्य धर्म धर्मस्य त्रायतो महतो भयात। आगे उनतालीसवां और चालीसवां श्लोक है, इसको मैं अगले वीडियो में लूंगा, क्योंकि इसके विषय में कल जो बातें हैं आप वो कर्म योग सिद्धांत के तहत आ जाएंगी। और कर्म योग एक बहुत बड़ा टॉपिक है, वास्ट टॉपिक है। कर्म योग मैं बताऊंगा, उसके पहले मैं एक और वीडियो बनाऊंगा ताकि कर्म योग के बेसिक को, फाउंडेशन को आप समझ जाएं। उसके बाद भगवान जो बताना शुरू करते हैं, क्योंकि भगवान शुरू ही यहाँ से करते हैं, तो जो बेसिक बातें हैं उन बेसिक बातों को हमें पहले कर्म योग के विषय में समझना होगा। भगवान ने उनतालीसवें श्लोक में बोला है, हे पार्थ, यह जो संबुद्धि है ये सांख्य योग में कही गई है। अब आप जो है कर्म योग के विषय में सुनिए, जो समान बुद्धि से युक्त है और कर्म बंधन, कर्म का जो बंधन है आप उसके त्याग के लिए उन्मुक्त हो जाएंगे या रेडी हो जाएंगे।
है ना। तो कर्म योग, ज्ञान योग, भक्ति योग, सांख्य योग, इन सब के विषय में थोड़ी थोड़ी बातों के लिए एक अन्योन्य वीडियो मुझे बनाना पड़ेगा। उस वीडियो के द्वारा ही आप ये समझ पाइएगा कि किस प्रकार की ये व्यवस्था है और कैसे ये सुचारू रूप से चलेगी। तो आज ये वीडियो थोड़ा सा छोटा ही मैं इसीलिए बना रहा हूँ क्योंकि इसमें सिर्फ आठ श्लोक हमें लेना है और क्षत्रिय धर्म से संबंधित बातें हैं। आगे के श्लोकों में थोड़ी चर्चा लंबी होगी। बहुत बहुत धन्यवाद। आज की कक्षा यहीं समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे बहुत जल्दी। धन्यवाद, नमस्कार।